hello doston, आज हम बनाएंगे नेनुआ और चना का सब्जी। इसे हम तोरई भी कहते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर 500 ग्राम नेनुआ को धो करके, सुखा करके और इसको अच्छे से काट लिए हैं। और यहाँ पर कुछ मसाले लिए हैं सब्जी में डालने के लिए। आधा कप चना इसको सात आठ घंटा के लिए भिगो दिए थे और इसको अब छान करके ले लिए हैं। वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, हाफ टी स्पून काश्मीरी लाल मिर्च, टू टेबल स्पून सरसों का तेल, वन टेबल स्पून सब्जी मसाला। यहाँ पर मैं सब्जी मसाला यूज कर रही हूँ। वन टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला। एक बड़ा प्याज बारीक काट करके ले लिए हैं। एक बड़ा टमाटर, इसको भी बारीक काट लिए हैं। और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। दो हरे मिर्च को इसको दो टुकड़े कर लिए हैं। वन टीस्पून जीरा लिए हैं। यहाँ गैस को जला के कढ़ाई रख देंगे और इसको गर्म होने दें। कढ़ाई गर्म होने पर इसमें हम तेल डाल देंगे। यहाँ पर मैं सरसों का तेल ली हूँ, आप चाहे तो कोई सा भी तेल ले सकते हैं। तेल गर्म होने पर जीरा डाल देंगे। जीरा थोड़ा चटकने लगे तो हरी मिर्च डाल देंगे। मिर्च थोड़ा सावधानी से डालें ताकि ये चटकता है इसलिए। और इसको थोड़ा सा भून लें। अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और थोड़ा सा इसको पका लेंगे, थोड़ा ब्राउन कलर का हो जाए। यहाँ लहसुन पक गया है। अब हम इसमें प्याज डाल देंगे और प्याज को थोड़ा सॉफ्ट होने तक इसको भूनेंगे। प्याज सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे और टमाटर और प्याज को सॉफ्ट होने देंगे ताकि टमाटर और प्याज सॉफ्ट हो जाए। यहाँ पर टमाटर और प्याज सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें चने को डाल देंगे और चने को डाल करके इसको भी भून लेंगे। चना भी थोड़ा पक गया है। अब हम इसमें मसाले डाल देंगे। यहाँ पर मैं सब्जी मसाले डाल दी हूँ, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक और मसाले को डाल करके इसको अच्छे से चला लेंगे।
और थोड़ा सा इसमें पानी डाल लेंगे ताकि मसाला नीचे से जले ना, इसीलिए इसमें गरम मसाले मिला लेंगे और इसको तीन चार मिनट के लिए पका लेंगे। मसाला पक चुका है। अब हम यहाँ पे नेनुआ डाल देंगे और नेनुआ को भी डालकर अच्छे से मसाले में मिला लेंगे। नेनुआ का और यहाँ पे सब्ज़ी पकना शुरू हो गया है। जो नेनुआ ताज़ा होता है उसमें से पानी छोड़ता है और सब्ज़ी सॉफ्ट बनता है। अब कुछ देर के लिए नेनुआ को हम पका लेंगे, यहाँ पर ढक देंगे पाँच सात मिनट के लिए और इसको पकने देंगे। अगर इस प्रकार से आप लोग नेनुआ का सब्ज़ी बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। आप भी इस प्रकार से सब्ज़ी ज़रूर बनाएं और कमेंट में ज़रूर बताएं। यहाँ नेनुआ का सब्ज़ी लगभग पक चुका है, थोड़ा और पानी है इसमें, इसको और थोड़ा हम जला लेंगे क्योंकि नेनुआ के सब्ज़ी में पानी अच्छा नहीं लगता है, इसीलिए पानी को सुखा लेते हैं। यहाँ पर सब्ज़ी बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसको सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे और इसको सर्व कर देंगे। आप चाहे तो इसे पूड़ी, पराठे, रोटी या चावल के साथ खा सकते हैं। आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।